नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका GS ki khan BNAAYEGI APKO PEHALBAAN। तो जैसा कि आपको पता है, हर रोज सुबह सात बजे आपकी CURRENT AFFAIRS KI KHAN BNAAYEGI APKO PEHALBAAN class होती है, जो कि सभी परीक्षाओं के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो CURRENT AFFAIRS आज हम बात करेंगे तीन दिसंबर के लिए 2023 के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तीन दिसंबर के, वो सारे मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। आने वाले एग्जाम में ये सारे क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। अगर आप लोग नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और नोटिफिकेशन पाने के लिए जो है आप लोग बेल आइकन पर प्रेस जरूर कीजिएगा। तो आज का जो सेशन है बहुत ही इंपॉर्टेंट और हमारा हेल्पफुल रहने वाला है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज के अपनी इस क्लास को और देखते हैं आज का हमारा पहला सवाल। पहला सवाल आप लोगों से क्या कह रहा है, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उत्तराखंड के सिलक्यारा टनल में फंसे इकतालीस मजदूरों को किस पारंपरिक तकनीक से बाहर निकाला गया? आपके ऑप्शन है cat hole mining, bulldozer mining, placer mining या रैट होल माइनिंग। चलिए दोस्तों यहाँ पर आप लोगों के पास यहाँ पर टोटल जो है बताने के लिए आपके पास टोटल जो है आपके पास फाइव सेकेंड होंगे। तो आपका समय शुरू होता है अब, बताइए। ओके, टाइम्स अप। तो आपने बिल्कुल सही बताया, उत्तराखंड के सिलक्यारा टनल में फंसे इकतालीस मजदूरों को रैट होल माइनिंग के द्वारा यहाँ पर निकाला गया है। तो आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर आपका डी हो जाएगा। इसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट चीजें जैसे कि उत्तराखंड की बात हो रही तो यहाँ के सीएम हैं पुष्कर सिंह धामी हैं और यहाँ के जो गवर्नर राज्यपाल हैं ये lieutenant general retired Gurmeet Singh हैं और यहाँ की राजधानी जो है देहरादून और गैरसैंण है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आपको दिया गया, कई सारे परीक्षाओं में बार बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है बुकर प्राइज को लेकर। खैर हम लोग लेटेस्ट बात करने वाले हैं, बुकर प्राइज 2023 किसने जीता है? आपको बताना है यहाँ पर बुकर प्राइज 2023 किसने जीता है। आपके ऑप्शन है यहाँ पर Geetanjali Shree, Shehan Karunatilaka, Paul Lynch, Claire Keegan. आपका समय शुरू होता है अब, बताइए। तो बिल्कुल आप लोगों ने यहाँ पर सही जवाब दिया है। अगर आपका आंसर आ रहा है ऑप्शन सी पॉल लिंच, तो बिल्कुल राइट है। बुकर प्राइज जो है ये जीता है पॉल लिंच, जो कि आपके प्रॉफेट सॉन्ग्स उपन्यास के लिए इनको मिला है। तो ये जो है पॉल लिंच को किस लिए मिला है बुकर प्राइज? तो इनका उपन्यास है प्रॉफिट, नोट कीजिए दोस्तों, प्रॉफिट सॉन्ग्स के लिए। तो प्रॉफिट सॉन्ग के उपन्यास के लिए इनको जो है बुकर प्राइज दिया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आपको दिया गया है, इसको देखिए, इंपॉर्टेंट आपके लिए। रासायनिक युद्ध के सभी पीड़ितों की याद में या स्मरण का एक यादगार दिवस आप लोगों का कब मनाया जाता है? इंपॉर्टेंट सवाल आपके सामने कि रासायनिक युद्ध के, यहां पर आपको दे रखा है रासायनिक युद्ध के पीड़ितों का स्मरण का एक यादगार दिवस कब मनाया जाता है? आपके ऑप्शन है तीस नवंबर, एक दिसंबर, दो दिसंबर या तीन दिसंबर।
तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा 30 नवंबर। जी हाँ दोस्तों, अगर आपने चूज किया है दोस्तों 30 नवंबर तो बिल्कुल आप सही बता रहे हो, आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर 30 नवंबर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आपको दिया गया है, इसको देखिए। ये क्वेश्चन आने वाले सभी एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, जैसा कि आपको पता भी होगा। खेलो इंडिया पैरा गेम्स 2023 के शुभंकर का नाम बताइए। खेलो इंडिया पैरा गेम्स 2023 के शुभंकर का नाम बताना है, हाथी, सारथी, उज्ज्वला या भव्या। तो आपका सही जवाब होगा उज्ज्वला। ठीक है, तो बिल्कुल यहाँ पर आप लोग सही जवाब दे रहे हो। अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे तो जिसका भी क्लास में आंसर आ रहा है उज्ज्वला, तो बिल्कुल सही है, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आपको दिया गया है, इसको बताइए। साथियों, क्या आप जानते हो यहाँ पर अक्टूबर 2023 में सिक्किम में किस घटना की वजह से बाढ़ आ गई जिससे हजारों लोग बेघर हो गए? तो अक्टूबर 2023 में सिक्किम में किस घटना की वजह से बाढ़ आ गई जिससे हजारों लोग बेघर हो गए? देखिए, बादल फट जाने से, ग्लेशियर टूटकर फैलने से, या फिर ग्लेशियर लेक आउटवर्ड्स फ्लड से, या इनमें से कोई नहीं। देखते हैं सबसे पहले कौन बताएगा। तो फिफ्थ क्वेश्चन आपके सामने है और आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगर आपने चूज किया है C glacier lake outburst flood तो बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आपको दिया गया है, इसको बताइए। अक्टूबर 2023 में सिक्किम की किस झील में glacier lake outburst flood ग्लॉफ की घटना हुई जिससे हजारों लोगों को नुकसान हुआ है? बताइए। आपके ऑप्शन है दक्षिण लोहनक झील, आपका गुरु डोंगमर झील, तसोंगमो झील या फिर तशोलामो झील। चलिए आपका समय शुरू होता है अब। ओके, टाइम्स अप। अगर आपने चूज किया है ऑप्शन ए दक्षिण, दक्षिण लोनक झील, बिल्कुल राइट है। सिक्किम के उत्तर पश्चिमी क्षेत्र में स्थित दक्षिण लोनक झील का बाढ़ का स्तर जो है बाढ़ का कारण बनी है। ये एक ग्लेशियर झील है और इस झील में ग्लेशियर लेक आउटबर्स्ट फ्लड घटना हुई है जिसकी वजह से कई चार जिले जो है आपके तबाह हो गए हैं। ये झील उत्तरी सिक्किम में 5200 मीटर यानी कि 17,100 फीट की ऊंचाई पर है। बाढ़ से करीब 42 लोगों, कम से कम करीब 42 लोगों की मौत हुई है। 77 से ज़्यादा लोग अभी लापता हैं। 88,000 लोग जो है प्रभावित हुए हैं। 14 पुल यहाँ पर बह गए हैं। इस आपदा को एक महीने से ज़्यादा हो गया, लेकिन झील अभी भी संभावित खतरा यहाँ पर बना हुआ है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आपको दिया गया है, इसको देखिए। इसका मतलब तो आपको पता ही होगा ना। चलिए आगे बढ़ा जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन, आप लोग सोच रहे होंगे कि G L O F, do you know everyone, क्या आपको पता है इसका मतलब क्या है? ग्लेशियर लेक आउटबर्स्ट फ्लड होता क्या है? ये एक अचानक तथा संभावित रूप से विनाशकारी बाढ़ या घटना होता है। घटना में ग्लेशियर में मौजूद पानी का एक पिंड जो होता है पिघलकर बाहर निकल जाता है और यह आपका जॉकुल हॉप कहलाता है। ऐसी घटनाओं के कई कारण हो सकते हैं, जैसे कि भूकंप, अत्यधिक वर्षा और बर्फीले हिमस्खलन। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आपको दिया गया है, इसको बताइए। खैर सिक्किम की बात हो रही है, सिक्किम के वर्तमान समय में जो मुख्यमंत्री हैं ये पी एस तमांग है। यहाँ के राज्यपाल लक्ष्मण आचार्य हैं। सिक्किम के राजधानी गंगटोक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, डेविस कप 2023 की विजेता टीम का नाम बताइए। क्या आप दोस्तों जानते हैं डेविस कप 2023 की विजेता टीम का नाम बताना है? आपके ऑप्शन है Spain, Italy, Australia, Serbia. Your time start now. Very good, समय समाप्त। आपका परम सत्य जवाब क्या होगा? ऑप्शन बी है इटली। तो जिनका भी क्लास में आंसर इटली आ रहा है बिल्कुल राइट है। डेविस कप 2023 की विजेता टीम का नाम आपका इटली है। तो अगर आप लोगों का आंसर यहाँ पर इटली आ रहा है तो आप बिल्कुल सही बता रहे हो। अगला सवाल आपसे क्या कह रहा है दोस्तों, यहाँ पर आप देखिए क्या है। अंतर्राष्ट्रीय चीनी संगठन आईएसओ का नया अध्यक्ष साल 2024 के लिए। एक मिनट रुकेंगे आप लोग, जितने भी लोग क्लास को देख रहे हो सभी से निवेदन है वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और अगर आप लोगों ने शेयर नहीं किया है तो अपनी क्लास को मिलकर आप लोग शेयर करते रहिए, जिससे कि सभी लोग आपकी इस क्लास से जुड़ सकें। ये क्लास आने वाले सभी एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। हाँ, तो हम लोग कहाँ थे? हम लोग यहाँ पर थे कि अंतर्राष्ट्रीय चीनी संगठन आईएसओ का नया अध्यक्ष साल 2024 के लिए कौन बना है? भारत, ब्रिटेन, फ्रांस और चाइना। चलिए बताइए, your time start now. Okay, समय समाप्त और ये होगा हमारा प्यारा देश भारत। अगर आपका आंसर आ रहा है प्यारा देश भारत तो बिल्कुल सही है। इसके टोटल 88 सदस्य देश हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आपके सामने है, इसको बताइए। साल 2022 के लिए इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार किन्हें प्रदान किया गया है? आपके पास चार ऑप्शन है, Indian Medical Association, Trained Nurses Association of India, गैर सरकारी संगठन प्रथम या दोनों। Your time start now. चलिए दोस्तों बताइए।
शाबाश, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। अगर आपका आंसर आ रहा है डी, ए और बी दोनों, यानी कि आईएमए और आपका trained nurses association of India, बिल्कुल आप लोग यहाँ पर सही बता रहे हो। चलिए अब बढ़ते हैं आज के फाइनल क्वेश्चन पर। अंतर्राष्ट्रीय मानव एकजुटता दिवस कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय मानव एकजुटता दिवस कब मनाया जाता है? आपके ऑप्शन है 26 नवंबर, 27, 28 या 29 नवंबर। देखो, इसे फिलिस्तीनी जनता के प्रति एकजुटता का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है। इसे 1977 में जो है स्थापित किया गया था और इसे मनाया जाता है आपका कब? चलिए बताइए। ओके, टाइम्स अप, समय समाप्त। अगर आपने चूज किया ऑप्शन डी 29 नवंबर तो बिल्कुल राइट है। क्लियर? तो आज की क्लास में इतना ही रखते हैं। अगर ये सेशन आपको पसंद आया हो तो आज ही GS KI KHAN चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और ये है CURRENT AFFAIRS KI KHAN जो बनाएगी आपको पहलवान। आने वाले सभी एग्जाम में CURRENT AFFAIRS का कोई भी क्वेश्चन आपका बाहर नहीं जाएगा। क्लास अगर पसंद आई हो तो लाइक करना, शेयर करना और हमें कमेंट के माध्यम से दोस्तों बताना कमेंट में कि ओजोन दिवस कब मनाया जाता है। कमेंट करके दोस्तों बताना कि ओजोन दिवस आपका कब मनाया जाता है। और एक मैंने क्वेश्चन पूछा था कि रॉयल एनफील्ड कंपनी कहाँ की है? रॉयल एनफील्ड कंपनी भारत की ही है। ठीक है, तो मिलते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।